Welcome back everyone, welcome to civil services study YouTube channel. देखिए यूपीपीएससी की Test Series चल रही थी, फोकस करते हैं सी सेट के प्रश्नों पर। सब्सक्राइब करना चैनल को, बेल आइकन को प्रेस रखना लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं सेट। जितने विद्यार्थी भी इलाहाबाद हाई कोर्ट समीक्षा अधिकारी के लिए आवेदन कर रहे हैं तो उसकी Test Series जल्दी से स्टार्ट होने वाली है, जिसका नोटिफिकेशन आपको दे दिया जाएगा इन्हीं टेस्ट के दौरान। तो क्वेश्चन नंबर वन है, अक्ल को ताक पर रखना मुहावरे का अर्थ है। क्या होगा अक्ल को ताक पर रखना मुहावरे का अर्थ? परवाह न करना, बुद्धि का लाख होना, नतीजा खराब होना या फिर बेसमझी करना। देखिए अक्ल को ताक पर रखना मुहावरे का अर्थ होता है बेसमझी करना। क्या करना? बेसमझी करना। बुद्धि को लॉक होना, इसका मतलब है बुद्धि भ्रष्ट होना। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अक्ल को ताक पर रखना, बेसमझी करना। क्वेश्चन नंबर टू है, आसमान सिर पर उठाना मुहावरे का अर्थ है। आसमान सिर पर उठाना मुहावरे का अर्थ क्या होना चाहिए? उत्पात मचाना। क्या होगा? उत्पात मचाना या उपद्रव मचाना। अधिक घमंड होना का क्या होगा? अधिक घमंड होना, अधिक घमंड होना होता है आसमान पर चढ़ना। अधिक घमंड होना, बहुत ऊंचा होना, आसमान को चूमना, बहुत ऊंचा होना, आसमान को चूमना। और सहसा विपत्ति आ जाना का मतलब आसमान सिर पर गिर जाना। सहसा विपत्ति आ जाना, आसमान सिर पर गिर जाना। अधिक घमंड करना का होता है आसमान, जो सर है वो आसमान पर होना, मतलब उसका सिर आसमान पर है, अधिक घमंड है। बाकी आसमान सिर पर उठाना, उत्पत्ति मचाना या उपद्रव मचाना। क्वेश्चन नंबर थ्री है, पगड़ी रख घी चख मुहावरे का अर्थ है। पगड़ी रख घी चख मुहावरे का अर्थ क्या है? खाली पेट कुछ खाना, ये नहीं होगा। निर्लज होकर कुछ पाना, सम्मान बनाए रखते हुए प्रसिद्धि हासिल करना, अच्छे कार्य का परिणाम भी अच्छा होता है, ये तो हो नहीं सकता। देखिए पगड़ी रख घी चख, इस तरह के मुहावरे में बहुत द्वंद्व होता है, दो कम से कम दो अर्थों में तो होता ही है। तो पगड़ी रख घी चख का मतलब यहाँ पर निर्लज होकर कुछ पाना नहीं होगा, वो कहने का दूसरा उसका तरीका है। पगड़ी रख मतलब सम्मान बनाए रख, उसके बाद जो भी कार्य करना है, प्रसिद्धि हासिल करनी है वो कर, मतलब सम्मान बनाए रखते हुए प्रसिद्धि हासिल करना। यह प्रश्न पूछा जा चुका है यूपीपीएससी में, सी सेट में।
क्वेश्चन नंबर फोर है, अटका बनिया दे उधार। अटका बनिया दे उधार मुहावरे का अर्थ क्या होगा? अपने अपने मन की करना, अपनी गरज पर दबना पड़ता है, शारीरिक बल से बुद्धि श्रेष्ठ होती है, अक्ल बड़ी या भैंस, उसमें तो ये लगेगा। बैरागी व्यक्ति मोह माया से दूर रहता है। अटका बनिया दे उधार, ये भी नहीं होगा इसका। अपने अपने मन का करना, अपने अपने मन का करना या अपनी गरज पर दबना पड़ता है। देखिए अटका बनिया दे उधार का अर्थ है अपनी गरज पर दबना पड़ता है, अपनी गरज पर दबना पड़ता है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, प्रत्युपकार में उपसर्ग है। प्रत्युपकार में उपसर्ग बताइए। प्रत्युपकार में जो उपसर्ग हो जाएगा वो हो जाएगा प्रति। उपसर्ग क्या होते हैं? शब्दों के पूर्व के शब्द। प्रत्युपकार में कौन सा शब्द है? प्रति। प्रति, और इसका अलग करिए इसको, प्रत्युपकार, प्रतिधन, उपकार। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अनिवार्य में उपसर्ग है। अनिवार्य में इनमें से कौन सा उपसर्ग है बताइए। अनिवार्य में उपसर्ग अनि नहीं है, याद रखना, ये है अन। अनिवार्य में उपसर्ग है अन। उद्घाटन में उपसर्ग होगा, उद्घाटन में उपसर्ग होगा, उद्घाटन में उपसर्ग होगा, उद्घाटन में उपसर्ग होगा उत। उद्घाटन में उपसर्ग होगा उत। अनुराग विराग में कौन सा समास है? अनुराग और विराग द्वंद्व हो रहा है। जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं उसमें होता है द्वंद्व समास। तो क्या हो जाएगा अनुराग विराग में? द्वंद्व समास। माता और पिता द्वंद्व समास, सुख दुख द्वंद्व समास। क्वेश्चन नंबर नाइन है, त्रिवेणी में समास है। देखिए जिसमें गिनती से संबंधित शब्द होते हैं, त्रिवेणी, चतुर्मुख, इनमें क्या होता है इस तरह से, या नौरत्न, नौ रत्नों का समूह, तीन वेणियों का समूह। त्रिवेणी का अर्थ क्या है यहाँ पर? समास विग्रह, तीन वेणियों का समूह, त्रिवेणी तीन वेणियों का समूह। तो क्या हो जाएगा इसमें? द्विगु समास। क्या हो जाएगा इसमें? द्विगु समास। कुछ द्विगु समास के उदाहरणों में और बहुव्रीहि समास के उदाहरण में बहुत द्वंद्व रहता है। जैसे चतुर्मुख चार मुखों का समूह हो गया और उधर ब्रह्मा जी भी हो गए। तो चलिए इसका त्रिवेणी का क्या हो जाएगा? द्विगु समास। क्वेश्चन नंबर दस है, पदच्युत में समास होगा। पदच्युत मतलब पद से मुक्त, पद से मुक्त, पद से मुक्त। तो क्या हो जाएगा इसमें? तत्पुरुष समास। क्या हो जाएगा इसमें? तत्पुरुष समास। पद से मुक्त, तत्पुरुष समास।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, महापुरुष में समास होगा। महापुरुष, महान है जो पुरुष, महान है जो पुरुष, है जो और के समान किसमें आते हैं? कर्मधारय में। महापुरुष, महान है जो पुरुष, कर्मधारय समास। क्वेश्चन नंबर बारह है, भावुक का संधि विच्छेद होगा। कौन सा होगा? भो उक, भाव उक, भो उक या भो अक। देखिए भावुक में भो उक, ये ऊ, ये वाला तो होगा नहीं, अक भी नहीं होगा, इन्हीं दोनों में से एक होगा। भो अक या भो उक, भावुक, भावुक, देखिए बी हो जाएगा भावुक का भो उक। नदीश में कौन सी संधि है? नदीश, नदी धन ईश, कौन सी संधि है इसमें? स्वर संधि। नदीश में कौन सी संधि है? स्वर संधि। कौन सुमेलित नहीं है? कौन सुमेलित नहीं है? जंगल की आग दावानल, जिसका दमन करना बहुत कठिन हो दुर्दम्य, कठिनाई से जो समझ में आवे दुर्बोध, तैरने या पार करने की इच्छा तितीर्षु। देखिए इसमें जो गलत है वो है तैरने या पार करने की इच्छा तितीर्षा होती है। तैरने या पार करने की इच्छा तितीर्षा होती है। तैरने या पार करने की इच्छा क्या होती है? तितीर्षा। क्या होती है? तितीर्षा। और तैरने और पार करने का इच्छुक वो होता है तितीर्षु। बाकी जंगल की आग दावानल है, जिसका दमन करना कठिन हो दुर्दम्य है, कठिनाई से जो समझ में आवे दुर्बोध है। और पेट की अग्नि पूछी जाती है, जठराग्नि है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, इतिहास के पूर्व काल से संबंधित क्या होता है? इतिहास के पूर्व काल से काल से संबंधित मध्यकालीन नहीं होगा, प्राचीन कालीन भी नहीं होगा, ऐतिहासिक भी नहीं होगा, ये होता है प्रागैतिहासिक। प्रागैतिहासिक इतिहास के पूर्व काल से संबंधित। गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, बहुत पूछते हैं इसको। गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी क्या कहलाता है? गोकुलवासी नहीं कहलाता, अंतेवासी। क्या कहलाता है? अंतेवासी। गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी अंतेवासी। अंतर्यामी कौन होता है? जो सबके हृदय की बात को जान ले, जो सबके हृदय की बात को जान ले। अंक्यस्थ क्या है? जिसको गोद में स्थान मिला हो। अंक्यस्थ क्या है? जिसको गोद में स्थान मिला हो। अंक का मतलब यहाँ पर गोद होता है। अंकशायनी एक शब्द है, गोद में सोने वाली स्त्री, गोद में सोने वाली स्त्री अंक्यस्थ, जिसको गोद में स्थान मिला है या मिला हो।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, इनमें से कौन संध्या का पर्यायवाची नहीं है? संध्या का मतलब क्या होता है? शाम, मतलब गोधूली, सायकाल। संध्या का मतलब है सायकाल, संध्या का मतलब है सायकाल। निशारंभ भी होता है संध्या का, और दिनावसान भी संध्या का पर्यायवाची है। कमनीय नहीं है, कमनीय नहीं है, क्योंकि कमनीय है सुंदरी का पर्यायवाची, कमनीय है सुंदरी का पर्यायवाची। क्वेश्चन नंबर एटीन है, हाथी का पर्यायवाची कौन नहीं है? हाथी के पर्यायवाची नाग बोला जाता है हाथी को, हाथी को हरी भी बोला जाता है, हाथी को करी भी बोला जाता है, मराल नहीं बोला जाता। मराल किसका पर्यायवाची है? हंस का पर्यायवाची है। तो देखिए हाथी के कुछ इंपॉर्टेंट पर्यायवाची हस्ती, गज, करी, गयंद, मातंग, कुंजर, द्विरद, नाग, दंती, गजेंद्र। एक शब्द के, एक शब्द एक से अधिक शब्दों का भी पर्यायवाची हो सकता है, जैसे नाग सांप का भी है और हाथी का भी है। हंस के देख लीजिए इंपॉर्टेंट है, मराल, कलकंठ, मानहंस और सरस्वती वाहन। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, प्रवैगिक, प्रवैगिक का विलोम होगा, क्या होगा? प्रवैगिक का विलोम, प्रवैगिक का विलोम क्या होगा? देखिए स्थैतिक होगा। क्या होगा? प्रवैगिक का विलोम स्थैतिक। क्या होता है? स्थैतिक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, कौन सा पुत्र वधू का तद्भव है? पुत्र वधू जो है एक तत्सम शब्द है, पुत्र वधू एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव क्या होता है? इसका तद्भव क्या होता है? पतोहू। कौन सा वाला, ये वाला या ये वाला? पतोहू, ये वाला। पुत्र वधू का होता है पतोहू, पुत्र वधू का पतोहू। जो तत्सम शब्द होते हैं वो संस्कृत के शब्द हैं, और जो तद्भव शब्द हैं वो तत्सम या संस्कृत शब्दों का बिगड़ा हुआ रूप या सामान्य बोलचाल के शब्द हैं। बाकी का देख लीजिए, पाती, पाती किसका होता है? पत्रिका का। और बाकी पुत्र वधू का तो पतोहू होता है। और ये जो पंसारी है, ये जो है पंसारी, ये किसका है? पर्णशालिका का। पर्णशालिका एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव है पंसारी। पत्रिका एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव है पाती। पुत्र वधू एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव है पतोहू। तो देखिए ट्वेंटी प्रश्न थे, इंपॉर्टेंट थे, अच्छे से रिवीजन करते रहिए हर दिन। एक प्रश्न का आंसर दीजिए, आपके लिए एक सवाल है, इनमें से कौन सा तद्भव शब्द है? कमेंट में इसका आंसर जरूर करिएगा। द्विवेदी, बानर, पाद या धरती, कौन सा है इनमें से तद्भव? एक ही इनमें से तद्भव होगा, बाकी इनमें से तीन तत्सम है, आपको छांटना है तद्भव। सो टेस्ट देखने के लिए धन्यवाद। अगर पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा।